हाइपर लैक्ट तो जो डिरक्जाहिण होता है इसका फोल पॉर्म होता है है ई-बह्य बहुते हैं हाइब पर फॉर्मींस ले यह तो एक अडआंगल स्पूलर्मंट के लिए स्प्शेडेंद किया गया है और जब हमें communicate करना होता है तो जैसे हम wireless LAN के बारे में हमें पता है और wireless LAN तो जो 802.11 जो वर्जन है उसकी जगा पे एक क्या है कि जो European Telecommunication Community है उन्होंने high speed पे communicate करने के लिए अलग से एक जो है protocol पे काम करना चालू किया जिसे हम बोलते हैं hyper LAN तो hyper LAN जो है इसके हम जो main main feature है उसको देखेंगे अभी तो hyper LAN जो है asynchronous asynchronous दोनों तरीके से यूज कर सकते हैं और multimedia को भी support करता है और इसका जो speed data rate है हो है 23.5 Mbps और जो frequency है क्योंकि हम wireless communication की बात कर रहे हैं तो कुछ frequency यूज करेंगे तो question है कि जो hyper LAN है उसमें हम कौन सी frequency यूज करते हैं तो frequency जो हम यूज करते हैं वह है 5.15 GHz and 1.71 GHz दो यूज करते हैं फिर जब इस frequency band को हम यूज करते हैं हमने देखा कि speed कितना है उसके बाद देखा कि frequency का कौन सा band है नेक्सका कि कितना distance कभर कर सकता है तो इसका जो range होता है यह 50 meter होता है 50 meter तक का यह range cover करता है और mobility क्योंकि यह wireless है तो जो हमारे पास जो equipment होंगे जो data access से हमारे पास जो device होगा जो receive करेगा तो कितने speed तक move कर सकता है तो उसका जो speed है 10 meter per second से कम होना चाहिए topology जो है packet oriented होता है और यह support करता है दोनों ही चीजों को centralized को भी and ad hoc को भी करता है support करता है जो दो concept है centralized and ad hoc communication इन दोनों को यह support करता है उसके बाद क्या होता है कि यह 25 25 audio connection को 32 kilobits per second से हम use कर सकते हैं और उस case में latency जो होगी 10 millisecond और video connection की बात करें तो video connection जो है 2 mbps तो video connection जो है 2 mbps जो है 100 millisecond latency के साथ हम use कर सकते हैं और जो data rate होगा उस case में वह 13.4 mbps होगा तो यह जो है mpeg इस format को भी support करता है और other state of art real time digital audio and video standard को भी support करता है तो जो hyperland की हम बात करें इन के दो टाइप है तो type 1 this hyperland are available in two types दो टाइप में अविलेबल है एक type 1 और type 2 कहते है तो type 1 में होता है this is distributed mac mac होता है media access point and quality of service जो है based होता है GMS के Gaussian minimum shift keying पे और जो type 2 है इसके पास जो होता है centralized schedule mac होता है और यह जो है of dm को use करता है तो यह जो हमने अभी तक किया यह था कि feature क्या क्या है उसके बाद objective क्या है जो हमारे पास hyperland है तो objective है कि quality of service जो है प्रवाइड अच्छे से करें and multi service network हो security जो है वो feature जो है अच्छे हो उसके बाद hand off क्या होता है कि जब हम move कर रहे होते है तो एक से दूसरे को service को जो होता है जो हमारा signal जहां से मिल रहा होता है तो हमारा जो device है वो move कर रहा है तो किसी एक जो fix network है उससे connect होता है तो उसको छोड़के फिर दूसरे वाले fix network के साथ connect हो जाई से हम बोलता है hand off तो hand off होने के लिए जो है इसमें feature है hand off when moving between local area and wide area के बीच में जब हम move कर रहे हो तो उनके बीच में hand off हो जाए और जो total through output है वो बढ़ जाए इसको use करना आसान हो maintain करना आसान हो और यह use करने के लिए जो है सस्ता भी होना चाहिए और इसको जब हम बढ़ाना चाहिए तो बढ़ा सके इन objective के साथ है शुरू हुआ था और एक typical जो है यहाँ पे हम hyperline को देख सकते हैं नीचे figure में तो यह आप एक fix point है और उस fix point से जो है different different access point है जहां से कि hyperline जो है ओ connect हो के उनको access करके use कर सकता है तो यह जो है एक wireless से connect करने के लिए 802.11 की तरह ही काम करता है यानि यह एक तरीके से wifi का European जो है एक alternative है धन्दवाद तो आप इस वीडियो को like और share जरूर करें